तो दोस्तों, ये जो क्रिस्पी सा नाश्ता आप देख रहे हैं, ये क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने सिर्फ दो चम्मच तेल का इस्तेमाल किया है। ये रेसिपी इतनी हेल्दी है कि आप इस रेसिपी को देखते ही ना तुरंत बनाने जाएंगे। कई बार होता है कि जब हम आटा गूंथते हैं रोटियां बनाने के लिए तो उसमें से कुछ बच जाता है, फिर उसका क्या किया जाए। वैसे आप क्या करते हो मुझे बताना, बट आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा सा तरीका लाई हूँ। अगर आपके पास रोटी का आटा बच जाता है तो क्या करें। मेरे पास यहाँ पे कुछ रोटी का आटा बच गया है, वैसे मैंने बचाया है क्योंकि मुझे ये रेसिपी बनानी है। ये रेसिपी इतनी अच्छी है ना, इसे देखने के बाद आप डेफिनेटली आटा ज़्यादा गूँथेंगे। तो बातें ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारे पास ये फ्रेशली गूँथा हुआ आटा है, ठीक है, बचा हुआ आटा नहीं है, मैंने सुबह ही गूँथा था, वो अभी इस्तेमाल कर रही हूँ एक दो घंटे के बाद। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, वैसे ही इसकी एक लोई तोड़ लेनी है। थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, रोटी से थोड़ी सी बड़ी लोई तोड़ लेंगे और इसे थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर बढ़िया से बेल कर तैयार कर लेंगे। आपको इसकी थिकनेस पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। हम रोटी थोड़ी पतली बनाते हैं तो इसे थोड़ा सा थिक रखना होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा। मैं आपको दिखा देती हूँ, रोटी के कंपेयर में हम थोड़ी सी थिकनेस इसकी रखेंगे। तो ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी रोटी बेल ली है और इसकी थिकनेस आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरह करके मैंने यहाँ पर चार रोटियाँ बेलकर तैयार कर ली हैं। अक्सर जब आटा बचता है ना तो तीन या चार रोटी का डेफिनेटली बच जाता है। तो यहाँ पर हमने चार रोटियाँ बेल ली हैं। अगर तीन रोटियाँ भी बनती हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आप तीन रोटी से भी इसे बना सकते हैं। तो कोशिश यही की है कि एक ही साइज़ की, आप देख सकते हैं एक ही साइज़ की मैंने यहाँ पर चार रोटियाँ बेलकर तैयार कर ली हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ पर लेंगे एक बोल में डेढ़ कप बेसन और चार बड़े चम्मच चावल का आटा। दोस्तों, अगर चावल का आटा है तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, अगर नहीं है तो फिर आप दो कप बेसन ही ले लीजिए, ठीक है। उसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन, उसको हाथों से क्रश करते हुए हमने इसमें ऐड किया है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेशली हरा धनिया, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर बच्चे नहीं पसंद करते हैं तो हरी मिर्च आप स्किप कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर लेना है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाल दिया है। वैसे थोड़े से ज़्यादा ही डाले हैं सूखे मसाले, उसका रीज़न मैं आगे आपको बताऊंगी। और आधा छोटा चम्मच हमने यहाँ पर धनिया पाउडर का भी डाल दिया। अब इन सभी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक गाढ़ा सा घोल बना देंगे। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, पानी थोड़ा डालना है और थोड़ा ही डालना है। मतलब क्या है ना कि हमें जो ये घोल बनाना है ना, ये सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, उससे क्या होगा, गुठलियाँ नहीं बनेंगी, और थोड़ा सा ही पानी डालेंगे, उससे क्या होगा, ये घोल जो है गाढ़ा बनकर तैयार होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह की कंसिस्टेंसी का मैंने घोल बनाकर रेडी किया है।
आपको भी बिल्कुल उसी तरह का बनाकर रेडी करना होगा। जितना अच्छा हम गाढ़ा घोल को रखेंगे ना, उतना ही नाश्ता बनाने में हमें आसानी होगी। अगर आपको लगता है कि आपका घोल गीला हो गया है तो थोड़ा सा बेसन उसमें और डालकर बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी का बना दीजिए। ये देखिए, चम्मच से मैं डाल रही हूँ तो बहुत आसानी से नीचे नहीं आ रहा। जब इस तरह से हो जाएगा ना तो फिर एक दो मिनट के लिए आप इसे बढ़िया से फेंटिए। इसमें सोडा या इनो डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप इसे अच्छी तरह से हाथों से फेंटेंगे ना, उससे ही क्या होगा, इसमें एक सॉफ्ट सा टेक्सचर आ जाएगा। बस इस तरह का हमें चाहिए। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्टली ये सेट हो चुका है। और यहाँ पर आप इसे टेस्ट ज़रूर कीजिएगा, ये काफ़ी अच्छा चटपटा होना चाहिए। क्या होता है ना, हम जो गेहूं का आटा गूंथते हैं तो हम उसमें कई सारे मसाले नहीं डालते, वो फ्लेवरफुल नहीं होता है। इसलिए हम जो बेसन वाली लेयर बनाएंगे उसको चटपटा करने के लिए हम यहाँ पर मसालों की क्वांटिटी ज़्यादा डालते हैं ताकि जो फ्लेवर है वो बैलेंस हो जाए। अब यहाँ पर मैंने एक प्लेट ले ली है, आपके पास कोई भी प्लेट हो, मोल्ड हो, आप वो ले लीजिए। उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और उसके बाद जो सबसे पहली रोटी हमने बेल कर रेडी की थी वो रखेंगे और डेढ़ बड़ा चम्मच मसाला जो हमने बेसन का मसाला बनाया है वो इसमें ऐड कर देंगे और इस तरह से हल्के हाथों से इसे चारों ओर फैला देंगे। जो कॉर्नर्स है ना उस पर बहुत ज़्यादा नहीं फैलाएंगे, हाँ बट एक लेयर हो जाए वहाँ पे भी, ऐसा हम मेक श्योर करेंगे। ये देखिए, ये मसाला अगर आप पतला बना देंगे ना तो फिर ये चारों ओर फैल जाएगा, इसीलिए मसाले की थिकनेस हमने अच्छी रखी है ताकि वो रोटी पर जाए और बड़े आराम से चिपक जाए। बस एक लेयर हो गई, इसी तरह हमें चारों लेयर बनानी है। अब फिर से सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे, रोटी डालेंगे, बेसन का मसाला डालेंगे, उसे फैलाएंगे। फिर तीसरी बार भी ऐसा ही करेंगे, रोटी डालेंगे, बेसन का मसाला डालकर फैलाएंगे। मैंने यहाँ पर चारों स्टेप्स नहीं दिखाए क्योंकि सेम ही प्रोसेस है। अभी आखिरी यानी कि चौथी रोटी हमने इसके ऊपर डाली है और जब आखिरी रोटी आप डालेंगे ना तो अच्छी तरह से मेक श्योर कीजिएगा कि ये सब प्रॉपरली चिपक चुका हो बढ़िया से। उसके बाद जो बचा हुआ सारा मसाला है वो आप इसके ऊपर डालकर अच्छी तरह से स्प्रेड कर लें। मतलब जब हम आखिरी रोटी डालेंगे ना तो उसके ऊपर भी हमें बेसन का मसाला ज़रूर फैलाना है, उससे ये जो नाश्ता है ना बहुत अच्छा चटपटा सा हो जाएगा, साथ ही खाने में भी टेस्टी लगेगा और देखने में भी सुंदर लगेगा। तो ये देखिए, इससे हमें ऐसे इसको फैला देना है और अच्छी तरह से इसकी भी लेयर बन चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे ये असेंबल हो चुका है। अब चलिए इसे स्टीम करने की तैयारी करते हैं। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप इसे उसमें स्टीम कर लें, अगर नहीं है तो घरेलू जुगाड़, कढ़ाई में डालेंगे एक ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी। पानी में जैसे ही बॉयल आने लग जाएगा ना, फिर आपके पास अगर छलनी है इस तरह की जैसी मेरे पास है तो वो रख लीजिए, या तो फिर प्लेट भी होती है ना कई लोगों के पास जिसमें होल्स होते हैं, आप वो भी रख सकते हैं। फिर उसके बाद हमने जो ये नाश्ता बना है उसे रखेंगे और इसे कवर करेंगे। हाई फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए हमें इसे स्टीम करना है ताकि जो हमारा बेसन है वो भी कुक हो जाए और जो गेहूं का आटे का हमने रोटी बनाई थी जो कि कच्ची है वो भी कुक हो जाए। पंद्रह मिनट के बाद अब हम इसे खोल लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा स्टीम बन चुकी है।
और ये देखिए, हमें इसे चेक करना है तो चेक करने का सिंपली तरीका है, या तो आप चाकू डालकर चेक कर लें या तो फिर हाथों से चेक करेंगे। देखिए, बेसन बिल्कुल भी आपके हाथों में नहीं चिपकेगा। बस फिर बड़ी ही सावधानी से अब हम इसे बाहर निकाल देते हैं और दो तीन मिनट के लिए हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। दोस्तों, ये जो नाश्ता आप देख रहे हैं ना, अब तो मैंने रेसिपी के लिए वीडियो रिकॉर्ड की है तो थोड़ा आराम से मैंने आपको सब बताया है, बट जब आप इसे घर में बनाना चाहेंगे ना, आधे घंटे से भी कम समय में ये बनकर तैयार हो जाता है। इतना जल्दी जल्दी बनता है और बच्चों को बहुत पसंद आता है। पता है, उनको ऐसा लगता है कि कोई यूनिक सी चीज़ है, जबकि हमें उन्हें हेल्दी वे में डिफरेंट सा नाश्ता दे दिया है। तो आप इस रेसिपी को टिफ़िन बॉक्स के लिए भी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, आपको ये बहुत पसंद आएगी। अब थोड़ा सा ये नाश्ता ठंडा हो जाएगा ना, फिर आप इसे इस तरह से पीसेस में कट कर लें। छोटे पीसेस में चाहे तो वैसे कर लें, बड़े पीसेस में चाहे तो वैसे भी कर लें। और दोस्तों, मुझे आप कमेंट्स में ये भी लिखकर ज़रूर बताइएगा कि जब आटा आप ज़्यादा गूँथ लेते हैं, थोड़ा सा बच जाता है, तो फिर आप उसका क्या करते हैं, ये चीज़ मुझे ज़रूर आप कमेंट्स में बताइएगा। अब ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसके पीसेस कट किए हैं, कितने साफ neat and clean pieces cut हुए हैं, देख रहे हैं, क्योंकि ये बढ़िया से स्टीम हुआ था। जितना अच्छा आप इसे स्टीम करेंगे ना, उतने ही अच्छे पीसेस इसके बन जाएंगे। ये नाश्ता खाने के लिए ना अभी तो पूरी तरह से रेडी है, बट इसके फ्लेवर को थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए आपके पास दो ऑप्शन हैं। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, जिससे ये बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाएगा। अगर नहीं, हेल्दी वे में जाना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको आगे बताती हूँ। हम क्या करेंगे, एक पैन में ले लेंगे दो बड़े चम्मच के करीब तेल और तेल को गर्म होने देंगे। जैसे ही आप देखें कि हमारा जो तेल है वो गर्म हो जाएगा, फिर हम क्या करेंगे, हम इसमें डालेंगे करी पत्ते और आधा छोटा चम्मच राई। आप चाहें तो यहाँ पे जीरा भी डाल सकते हैं, वाइट तिल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ये दो चीज़ें बेसिक हैं, इससे फ्लेवर बढ़ जाता है। जैसे ही हमारे करी पत्ता और राई चटक जाएंगे तो हमने जो नाश्ता बनाया है वो हम इसके ऊपर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और पाँच छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर या फिर हाई फ्लेम पर अलटते पलटते हुए बढ़िया से इसको क्रिस्पी कर लीजिए। दोस्तों, इससे क्या होगा, ये जो नाश्ते की जो लेयर्स हैं ना वो सारी क्रिस्पी हो जाएंगी, जो कि बहुत अच्छी लगती हैं। ये नाश्ता हेल्दी होगा क्योंकि हमने इसमें कोई मैदा का इस्तेमाल नहीं किया, बेसन और आटे से बना हुआ सिंपल सी रेसिपी है। बस इसको बनाने का जो तरीका है ना वो इसे अनोखा बना देता है। आप इस रेसिपी को एक बार बनाइए और हरे धनिए की चटनी के साथ खाना, मैं सच बताऊं आप समोसे कचौरी भूल जाएंगे। ये इतनी स्वादिष्ट रेसिपी है। ये मेरी ऑल टाइम फेवरेट डिश है, मैं इसे बहुत बार बनाती हूँ। आपके साथ मैं और भी वैरायटीज़ इसकी ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आप इस वीडियो को बहुत पसंद करेंगे तो कमेंट्स में मुझे बताइएगा, मैं डिफरेंट फीलिंग्स के साथ, डिफरेंट वैरायटीज़ के साथ आपके साथ इसकी रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। तो बस पाँच छः मिनट हो चुके हैं और देखिए एक बढ़िया सी क्रिस्पी सी लेयर आ चुकी है सबके ऊपर। आपकी मर्ज़ी, आप जितना क्रिस्पी चाहे उतना इसे कर सकते हैं। अब यहाँ पे बढ़िया सी लेयर आ चुकी है तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया और इसे सर्व करेंगे टमाटो केचप या हरे धनिए की चटनी के साथ। और लास्ट में आप इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर दें बस।
तो आप इस रेसिपी को एक बार पक्का ट्राई करना यार, बहुत टेस्टी रेसिपी है। मुझे कमेंट्स में लिखकर बताना, जो भी ट्राई करे आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना। और ऐसी रेसिपीज़ के लिए मुझे वो भी बताना कि आप देखना चाहते हैं। अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।